हेलो एवरीवन, आज का जो हमारा टॉपिक है वो है टेंस और टेंस में हम लेंगे प्रेजेंट टेंस को। Mostly people take tense as a very difficult thing but this is not the case. Tense बहुत सी, बहुत ही आसान चीज़ है अगर हम इसको अच्छे तरीके से समझ लें। तो चलिए हम चलते हैं अपने आज के टॉपिक की तरफ। सबसे पहले देखते हैं टेंस की डेफिनेशन को। The use of verbs to indicate the time of the occurrence of events and actions. The use of verbs. Verbs के बारे में आप सबको पता है कि वर्ब्स क्या होती हैं। वर्ब्स आर एक्शन वर्ड्स, जो कि हमारे एक्शन को बताते हैं, हमारे काम को बताते हैं। यानी कि हम जो भी काम करते हैं उस काम को बताने के लिए जो वर्ड्स यूज़ किए जाते हैं वो वर्ब्स कहलाते हैं। Verbs are action words. Words that indicate our action are called verbs. अब हम ये देखते हैं कि टेंस क्या है। टेंस उन वर्ब्स का इस्तेमाल है, the use of verbs, verbs का इस्तेमाल टू इंडिकेट, जाहिर करने के लिए, the time of, the time of the occurrence of events और एक्शंस। यानी कि वर्ब्स का इस तरह से इस्तेमाल करना कि इवेंट्स और एक्शंस किस वक्त हुए हैं वो उसको जाहिर करे, वो टेंस कहलाता है। टेंस एक्चुअली टाइम है। आप अगर इसको इजीली समझना चाहें तो आप ये कह सकते हैं कि जो टेंस है वो टाइम है, इवेंट्स का टाइम, एक्शंस का टाइम, जो काम आपने किया है उसका जो वक्त है वो ही टेंस कहलाता है। लेकिन असल में इसकी प्रॉपर डेफिनेशन क्या है कि वर्ब्स का इस तरह से इस्तेमाल करना कि हमें वो वर्ब्स, इवेंट्स और एक्शन, यानी कि हमारा जो काम है, जो हमने कोई काम किया है उसके करने के वक्त को बता दे, वो टेंस कहलाता है। Hopefully you are clear now. Tense क्या है? The use of verbs, verbs का इस्तेमाल इस तरह से करना to indicate the time of the occurrence of events and actions, कि इवेंट्स और एक्शन जो हैं वो किस वक्त हुए हैं उसको जाहिर कर दिया जाए। अब हम आगे चलते हैं। टाइम की टाइप्स कितनी हैं? There are three types of time. कौन कौन सा टाइम होता है? एक प्रेजेंट होता है यानी फ़िलहाल, जिसमें हम अभी भी हैं, मौजूद हैं। एक पास्ट होता है जो गुजर गया, और एक फ्यूचर होता है जो कि आने वाला होता है। तो टाइम जो है वो तीन तरह के होते हैं, पास्ट, प्रेजेंट एंड फ्यूचर। और इसमें हम अब ये देखते हैं कि टेंस क्या है। टेंस यही तीन वक्तों को ही जाहिर करता है। टेंस हमें ये बताता है कि काम जो है वो प्रेजेंट में हुआ है या पास्ट में हुआ है या फ्यूचर में हुआ है। वर्ब्स का इस तरह से इस्तेमाल करना कि वर्ब्स हमें बताएं कि जो काम है, जिस काम के बारे में हम बात कर रहे हैं, वो काम कब हुआ है, क्या वो पास्ट में हुआ है, क्या वो प्रेजेंट में हुआ है, या वो फ्यूचर में हुआ है। तो ये टेंस है। अब हम ये बात समझ गए हैं कि टेंस जो है वो वर्ब्स का इस्तेमाल है कि हम जो काम कर रहे हैं, जिस काम की बात कर रहे हैं, उस काम के वक्त का बताएँ कि वो काम किस वक्त हुआ है। और हमने ये कहा कि थ्री टाइप्स के टाइम होते हैं, पास्ट, प्रेजेंट एंड फ्यूचर। अब हम जो देख रहे हैं हमारा आज का टॉपिक क्या है, आज का टॉपिक है हमारा प्रेजेंट टाइम। आज हम प्रेजेंट टाइम के बारे में बात करेंगे। प्रेजेंट टाइम में हम ये देखते हैं कि चार तरह के एक्शन होते हैं। हम टेंस में जब भी बात करेंगे तो फोर टाइप्स ऑफ एक्शंस की बात करेंगे। फोर टाइप के एक्शन होते हैं। पहला एक्शन कौन सा होता है ये देखिए, an action, an action, an action that takes place in present and still continues at the time of speaking, an ongoing activity at the time of speaking. पहला एक्शन क्या है? पहला एक्शन है जो कि प्रेजेंट में हुआ और अभी तक जारी है। वो एक्शन जो प्रेजेंट में हुआ और अभी तक जारी है, यानी कि बोलने के टाइम पे जारी है, एक चलती हुई एक्टिविटी है at the time of speaking. तो पहला एक्शन कौन सा हो गया? प्रेजेंट में कोई काम हुआ है और वो अभी तक जारी है, जिस वक्त आप उस काम के बारे में बात कर रहे हैं, आप जिस वक्त उस काम के बारे में बात कर रहे हैं तब तक वो काम जारी है। तो एक ये इस तरह का एक्शन होता है। एक वो एक्शन होता है जो प्रेजेंट में शुरू हुआ और आप जब उस काम के बारे में बात कर रहे हैं तब तक वो जारी है। दूसरा एक्शन कौन सा होता है? An action that takes place on regular basis और आर हैबिट्स. एक वो एक्शन होता है जो रेगुलर हम करते रहते हैं या हमारी वो हैबिट्स हैं, जो काम हम रूटीन में करते हैं एक्चुअली वो हमारी हैबिट्स ही होती हैं। तो दो तरह के एक्शन अभी तक हमने देखे हैं। एक वो एक्शन जो प्रेजेंट में, प्रेजेंट टाइम को अभी हम देख रहे हैं और फोर टाइप्स भी हम प्रेजेंट की ही देख रहे हैं। एक्शन की फोर टाइप्स भी प्रेजेंट टाइम में ही देख रहे हैं। एक वो काम जो प्रेजेंट में शुरू हुआ और अभी तक जारी है, अपने हमारे बोलने तक जारी है वो काम। एक वो काम है जो हम रेगुलर बेसिस पे करते रहते हैं। और तीसरा कौन सा काम है? An action that took place in near past and has an element of accomplishment. एक वो काम है जो कि नियर पास्ट में हुआ है, यानी कि आपके बोलने से पहले हुआ है। आप जब बोल रहे हैं उस बारे में उससे थोड़ी देर पहले वो काम हुआ है। यानी एक पास्ट तो ये है ना, टुडे है, एक जो है वो येस्टरडे है और एक जो है वो टुमारो है। तो ये येस्टरडे नहीं है, ये है टुडे, लेकिन ये आपका नियर पास्ट है, यानी आपके बोलने से पहले ये काम हुआ है। और has an element of accomplishment, यानी कि वो मुकम्मल भी हो चुका होता है। फिर तीसरा काम कौन सा है?
A continuous activity that began in past and continues into the present. A continuous activity है ये एक मुसलसल एक्टिविटी है जो पास्ट में शुरू हुई है और वो अभी तक प्रेजेंट में हो रही है। जो हमने नंबर वन एक्शन पढ़ा था वो ये था कि an action that takes place in present, जो प्रेजेंट में हुआ और बोलने के टाइम तक वो जारी है। एक अब हमने वो काम देखा जो कि पास्ट में शुरू हुआ है लेकिन अभी तक प्रेजेंट में वो चलता चला आ रहा है। तो अब हमने ये देखा कि three types of times are there, present, past and future. और अभी जो है वो हम प्रेजेंट के बारे में देख रहे हैं। प्रेजेंट में हमने ये देखा कि फोर टाइप के एक्शन होते हैं। एक वो काम जो मुसलसल चल रहा होता है बोलने के टाइम, एक वो एक्शन होता है जो कि हम रूटीन में करते हैं, डेली करते हैं, वीकली करते हैं, एवरी संडे करते हैं, एवरी मंडे करते हैं, एवरी ईयर करते हैं। एक वो रूटीन का वर्क हो गया। और एक वो एक्शन होता है जो कि जो है वो नियर पास्ट में हुआ होता है। और फोर्थ टाइप का एक्शन वो होता है जो कि पास्ट में हुआ है और अब जो है वो प्रेजेंट तक वो होता ही चला जा रहा है। आइए इनको देखते हैं कि यही एक्चुअली में टेंसेस के नाम हैं। कैसे? पहले हमने ये देखा कि जो काम कॉन्टिन्यूस एक्टिविटी इन प्रेजेंट, जो काम प्रेजेंट में मुसलसल हो रहा होगा, आपने एक्चुअली इस टेबल को लर्न कर लेना है। ये टेबल अगर आपको समझ आ गया तो आपको टेंस समझ आ गया। Continuous activity in present, present में जो मुसलसल एक्टिविटी हो रही होती है वो प्रेजेंट कॉन्टिन्यूस कहलाता है। क्या हो मतलब हो गया इसका कि continuous activity in present, present में जो मुसलसल एक्टिविटी हो रही होगी उसको हम कहते हैं प्रेजेंट कॉन्टिन्यूस। और जो एक्टिविटी जो है वो रिपीटेड एक्शन है हमारा, जो कि हमारी हैबिट्स हैं, उसको हम कह देते हैं कि ये प्रेजेंट इंडेफिनेट है। और वो एक्शन जो कि नियर पास्ट में हुआ, हमने फोर टाइप्स ऑफ एक्शन पढ़े थे ना, एक हमने कहा था कॉन्टिन्यूस एक्टिविटी इन प्रेजेंट, हम ये कह रहे हैं कि जो कॉन्टिन्यूस एक्टिविटी होगी प्रेजेंट में वो होगी प्रेजेंट कॉन्टिन्यूस। वो टेंस कौन सा होगा? प्रेजेंट कॉन्टिन्यूस। अब हम टेंस की तरफ आ गए हैं। पहले हमने कहा कि थ्री टाइप्स की टाइम होते हैं, प्रेजेंट, पास्ट, फ्यूचर। फिर हमने कहा कि फोर टाइप्स के एक्शंस होते हैं। एक वो जो कि कॉन्टिन्यूस है प्रेजेंट में, हमने कहा वो प्रेजेंट कॉन्टिन्यूस टेंस है। वो फोर एक्टिविटीज़ जो हैं वही आपको इन फोर प्रेजेंट टेंसेस के बारे में बता रहे हैं। वो एक्टिविटी जो प्रेजेंट में कॉन्टिन्यूस है वो प्रेजेंट कॉन्टिन्यूस है, और वो एक्टिविटी जो कि हमारी हैबिट है, रिपीटेड एक्शन है, वो प्रेजेंट इंडेफिनेट कहलाता है। और वो एक्शन जो कि नियर पास्ट में हुए वो प्रेजेंट परफेक्ट कहलाएगा। और वो एक्शन जो कि पास्ट में शुरू हुए और प्रेजेंट में आ गए वो प्रेजेंट परफेक्ट कॉन्टिन्यूस होगा। फोर एक्शंस हैं, कॉन्टिन्यूस एक्टिविटी जो होगी वो हम किसमें डिस्कस करते हैं? वो प्रेजेंट कॉन्टिन्यूस में। जो हैबिट्स है रिपीटेड एक्शन है, वो किसको इंडिकेट करते हैं? प्रेजेंट इंडेफिनेट को। जो एक्शन नियर पास्ट में हुए और वो कंप्लीटेड एक्शन है, वो प्रेजेंट परफेक्ट है। देखिए परफेक्ट का एलिमेंट समझ आ रहा है इसमें। कॉन्टिन्यूस में कॉन्टिन्यूस का एलिमेंट नजर आ रहा है। Continuous activity in present, present continuous. Repeated action है, हैबिट्स है, वो प्रेजेंट इंडेफिनेट या सिंपल प्रेजेंट टेंस। एक्शंस है नियर पास्ट में और उसमें कंप्लीटेड है। कंप्लीटेड का मतलब जो कि आपका काम परफेक्ट हो गया, वो प्रेजेंट परफेक्ट है। और वो एक्शन जो पास्ट में हुआ और फ्यूचर में, प्रेजेंट में होता चला जा रहा है, वो प्रेजेंट कॉन्टिन्यूस है। अब हम देखते हैं इनको एग्जाम्पल्स के ज़रिए से समझते हैं। पहले दो हिस्से देखते हैं हम इसके। Continuous activity in present. Continuous activity in present पहली तरह का एक्शन है ये। हमने कहा फोर टाइप्स ऑफ एक्शंस हैं, उसमें फर्स्ट एक्शन कौन सा है, फर्स्ट एक्टिविटी कौन सी है? Continuous activity in present. Continuous activity in present में देखें, he is writing a letter. He is writing a letter, वो एक ख़त लिख रहा है। अब देखें इसमें हम लोग सेंटेंस स्ट्रक्चर के बारे में तो समझते हैं कि सेंटेंस स्ट्रक्चर क्या होता है। वो जो काम कर रहा होता है वो सब्जेक्ट हो गया, और हेल्पिंग वर्ब जो कि मेन वर्ब को हेल्प करता है और हमें टेंस का बताता है कि वो काम कब हुआ, वर्ब हो गया जो काम है बजाते खुद, ऑब्जेक्ट जो है जिस पर काम हो रहा है वो ऑब्जेक्ट है, ही सब्जेक्ट है, काम कर रहा है, राइटिंग काम है, काम हो रहा है, क्या कौन सा काम हो रहा है, लिखने का काम हो रहा है, आ लेटर है, ख़त लिखा जा रहा है, ये ऑब्जेक्ट हो गया। इसमें अब आप देखें कॉन्टिन्यूस एक्टिविटी है, he is writing a letter, वो एक ख़त लिख रहा है, ये प्रेजेंट कॉन्टिन्यूस है। इसमें जो इज़ है ये आपको बता रहा है कि ये प्रेजेंट में एक्टिविटी हो रही है और किस तरह की एक्टिविटी हो रही है, कॉन्टिन्यूस एक्टिविटी हो रही है। आपको ये क्या बताता है? आपको ये बताता है कि ये प्रेजेंट की एक्टिविटी है। इज़ एम आर प्रेजेंट के हेल्पिंग वर्ब हैं, ये आपको बता रहा है कि प्रेजेंट में कोई काम हुआ है और किस तरह की एक्टिविटी, फोर टाइप्स की एक्टिविटी में से कौन सी एक्टिविटी है ये, ये कॉन्टिन्यूस एक्टिविटी है, ये मुसलसल काम हो रहा है प्रेजेंट में, at the time of speaking ये काम मुसलसल हो रहा है। अब प्रेजेंट कॉन्टिन्यूस में कुछ आपको वर्ड्स मिलेंगे जो सिर्फ इसी में यूज़ होते हैं, ये एडवर्ब्स हैं। कौन कौन से एडवर्ब्स हैं? नाउ है, एट द मोमेंट है, स्टिल है, करंटली है, ये सब एडवर्ब्स हैं इस टेंस के, प्रेजेंट कॉन्टिन्यूस के। कॉन्टिन्यूस एक्टिविटी वाला कौन सा टेंस होता है? प्रेजेंट कॉन्टिन्यूस टेंस होता है। उसमें कौन कौन से एडवर्ब्स होते हैं जो कि मौजूदा टाइम को जाहिर करें। मौजूदा टाइम को जाहिर करने वाले कौन से हेल्पिंग वर्ब्स हैं? Now, at the moment, still, currently. जैसे कि he is writing a letter, इसमें हम ये भी कह सकते हैं he is writing a letter now, he is writing a letter at the moment, he is still writing a letter, he is currently writing a letter, यानी कि वो अभी ख़त लिख रहा है।
आगे चले जाएं, दूसरा टेंस आ गया, हैबिट्स और रिपीटेड एक्शंस हमने पढ़े थे। सेकंड टाइप ऑफ एक्शन कौन से थे? हैबिट, रिपीटेड एक्शन। उसको हम क्या कहते हैं? हमने ये पिछली वाली स्लाइड में पढ़ा था कि जो हैबिट्स होंगे और रिपीटेड एक्शंस होंगे वो सिंपल प्रेजेंट और प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस कहलाते हैं। इसके एडवर्ब्स बहुत सारे हैं, ये आप देख सकते हैं, often, everyday, every, usually, seldom कभी कभार, समटाइम्स कभी कभी, नेवर कभी भी नहीं, वंस, ट्वाइस, थ्राइस एटसेट्रा। ये सब जो हैं ये इस टेंस के एडवर्ब्स हैं जो हम इस टेंस में यूज़ करते हैं। जब कभी भी टेंस को आपने आइडेंटिफाई करना हो और ना आइडेंटिफाई कर पा रहे हो तो एडवर्ब्स जो हैं वो इन एडवर्ब्स इनको आइडेंटिफाई करने में आपकी हेल्प करते हैं। जैसे कि ही राइट्स अ लेटर, तो इसमें आप ये कह सकते हैं he usually always writes a letter, कि मतलब कि वो ख़त लिखता रहता है, ये उसकी रूटीन है, ये उसकी हैबिट है। तो ये सारे एडवर्ब्स इसके हो गए। आगे सब्जेक्ट का आप ये देख सकते हैं कि इसका स्ट्रक्चर क्या है, सब्जेक्ट है, वर्ब है, ऑब्जेक्ट है। इसके पॉजिटिव सेंटेंसेस में हेल्पिंग वर्ब नहीं आता, इसके नेगेटिव सेंटेंसेस में हेल्पिंग वर्ब आता है। एक चीज़ और जो कि मैं इस वीडियो में अभी डिस्कस नहीं कर रही, इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो में मैं आपको सेंटेंस स्ट्रक्चर के बारे में भी बताऊंगी, टेंस के स्ट्रक्चर के बारे में भी बताऊंगी। अभी सिर्फ मेरा पर्पज़ ये है मैं आपको ये बता दूं कि टेंस जो है वो एक्चुअली है क्या। ये एक जनरल वीडियो है टेंस पर, ताकि आप इसका एक जनरल कॉन्सेप्ट ले सकें। आप देखें he is writing a letter, अगर आप इसका नेगेटिव बनाना चाहेंगे तो आप कहेंगे he is not writing a letter. अगर आप इसका क्वेश्चन बनाना चाहेंगे तो आप कहेंगे is he writing a letter. अब आगे चले जाएं, ही राइट्स अ लेटर, इसमें कोई हेल्पिंग वर्ब यूज़ नहीं होता, इसमें एस और ई एस का एडिशन होता है ही she it के साथ और सिंगल नेम के साथ। लेकिन जब इसका नेगेटिव बनाना होगा तो हम do does लगाते हैं। He does not write a letter, वो एक ख़त नहीं लिखता है। डज not right आया जो कि ही she it और सिंगल नेम के साथ ही आता है। Do they write a letter, I do not write a letter. ये वाली चीज़ें इंशाअल्लाह ताला मैं अपनी नेक्स्ट वीडियो में क्लियर करूँगी। अभी मैं सिर्फ एक जनरल कॉन्सेप्ट देना चाह रही हूँ, आपको बताना चाह रही हूँ कि टेंस जो है वो हमें किसके बारे में बताता है। टेंस हमें एक्शन के टाइम के बारे में बताता है। और फोर टाइप्स के प्रेजेंट के टेंस के टेंस हैं और वो फोर टाइप्स किस तरह से बनते हैं, वो फोर एक्शंस को रिप्रेजेंट करते हैं, इस तरह से बनते हैं। कॉन्टिन्यूस एक्टिविटी को प्रेजेंट कॉन्टिन्यूस बताता है, हैबिट्स और रिपीटेड एक्शन को जो है वो प्रेजेंट इंडेफिनिट बताता है। ये सब चीज़ें जो हैं वो इसमें आ जाएंगी। फिर उसके बाद आप ये देखिएगा, इसके मैंने आपको एडवर्ब्स भी बता दिए। आगे चलें, थर्ड एक्टिविटी की टाइप कौन सी थी? Actions in near past. Actions in near past और वो कंप्लीटेड एक्शंस हैं, कंप्लीटेड परफेक्ट, उससे पता चला कि ये प्रेजेंट परफेक्ट है। Actions in near past, completed action in present को जो टेंस बताता है वो है प्रेजेंट परफेक्ट टेंस। इसके कौन कौन से एडवर्ब्स हैं yet, just, before, ever, never, already, recently. ये सारे एडवर्ब्स जो हैं ये इसके हैं, प्रेजेंट परफेक्ट टेंस के। जहाँ कहीं ये लगे हुए होंगे आपको पता चल जाएगा कि ये जो है वो प्रेजेंट परफेक्ट की ही बात हो रही है। इसकी एग्जांपल देखें, he has just written a letter, उसने अभी अभी जो है वो ख़त लिखा ही है। इसको आप ये भी कह सकते हैं he has already written a letter, वो पहले ही ख़त लिख चुका है। आप ये भी कह सकते हैं he has never written a letter, उसने कभी भी ख़त नहीं लिखा है। या रिसेंटली भी आप कह सकते हैं he has recently, he has recently written a letter. तो इस तरह से आपको ये पता चला कि वो एक्शन जो नियर पास्ट में होते हैं और वो कंप्लीटेड एक्शन होते हैं, वो परफेक्ट होते हैं, वो प्रेजेंट परफेक्ट में बताया जाता है। और ये सारे एडवर्ब्स इसके याद कर लीजिए कि ये जहाँ भी लगेंगे तो वो परफेक्ट टेंस होगा और आप इनको यूज़ कर सकते हैं, तो प्रेजेंट परफेक्ट में लगा सकते हैं। He has just written a letter, इसमें वही है, सब्जेक्ट है, हेल्पिंग वर्ब है, एडवर्ब है, वर्ब और ऑब्जेक्ट है। फिर फोर्थ टाइप का जो हमने एक्शन पढ़ा था वो था actions begin in past and continues in the into the present, यानी वो था हमारा प्रेजेंट परफेक्ट कॉन्टिन्यूअस। एक ऐसा एक्शन जो पास्ट में शुरू हुआ और वो प्रेजेंट तक जो है वो मुसलसल होता ही चला जा रहा है, तो वो जो है वो प्रेजेंट परफेक्ट कॉन्टिन्यूअस होगा। उसकी एग्जांपल देखें, he has been writing a letter since morning, वो सुबह से ख़त लिख रहा है। उसमें हम हमेशा हैज़ बीन राइटिंग यूज़ करते हैं, हैज़ के साथ बीन लगा देते हैं और जो है वो वर्ब की हम इसमें ये फोर, फोर्थ फॉर्म यूज़ करते हैं, यानी फर्स्ट फॉर्म के साथ I N G लगा देते हैं तो वो फोर्थ फॉर्म बन जाती है। He has been writing a letter, इसमें बीन लगाएंगे। तो जहाँ भी ये बीन लगा हुआ होगा वो प्रेजेंट परफेक्ट कॉन्टिन्यूअस है या पास्ट परफेक्ट कॉन्टिन्यूअस है या फ्यूचर कॉन्टिन्यूअस है, फ्यूचर परफेक्ट कॉन्टिन्यूअस। लेकिन बहरहाल जो एक्टिविटी पास्ट में शुरू हुई और कंटिन्यू रही प्रेजेंट तक के लिए, तो उसमें हम हमेशा जो है वो बीन लगाते हैं और फोर्थ फॉर्म लगाते हैं और हैज़ लगाते हैं। Has been writing, has been singing, has been dancing, has been cooking, ये सब जो है वो हम इसमें यूज़ करते हैं। और एक और चीज़ हम इसमें यूज़ करते हैं, जैसे बाकी सब में हम यूज़ करते थे, इसमें सिंस और फॉर लगाते हैं, जो कि काम की कॉन्टीन्यूटी को शो करता है कि काम जो है एक स्पेसिफिक वक्त से शुरू हुआ और अभी तक जारी है। जैसे सिंस मॉर्निंग, मॉर्निंग जो है अगर मैं शाम में इसके बारे में बात कर रही हूँ तो मॉर्निंग मेरे लिए पास्ट हो गई है, लेकिन ये नियर पास्ट है, ये वो येस्टरडे वाला पास्ट नहीं है, ये नियर पास्ट है। मॉर्निंग मैं कह रही हूँ कि वो सुबह से अभी तक ख़त लिख रही है और लिखती जा रही है, तो ये प्रेजेंट परफेक्ट कॉन्टिन्यूअस है। ठीक हो गया। इसमें हम टाइम बताएंगे, हम कॉन्टिन्यूअस टेंस में टाइम नहीं बताते, हम ये कहते हैं she is writing a letter, वो एक ख़त लिख रही है। She is still writing a letter, वो अभी भी ख़त लिख रही है। हमने उसमें टाइम नहीं बताया कि वो कब से कब तक ख़त लिख रही है। लेकिन जब हमने ये बताना है कि उसने एक स्पेसिफिक टाइम से काम करना शुरू किया और अभी तक वो काम कर रही है, तो वो हमारा प्रेजेंट परफेक्ट कॉन्टिन्यूअस होगा। जब भी हम टाइम बताएंगे तो हमने प्रेजेंट परफेक्ट कॉन्टिन्यूअस यूज़ करना है, फिर हमने ये यूज़ नहीं करने अपने कॉन्टीन्यूस टेंस यूज़ नहीं होना। She is writing a letter, आपको ये लग रहा हो कि वो भी कॉन्टीन्यूस एक्टिविटी है, ये भी कॉन्टीन्यूस एक्टिविटी है, लेकिन उस कॉन्टीन्यूस एक्टिविटी में हमने सिर्फ ये कहा है कि she is writing a letter. इस कॉन्टीन्यूस एक्टिविटी में हम ये कह रहे हैं कि वो एक स्पेसिफिक टाइम से अभी तक ख़त लिख रही है, यानी कि जहाँ टाइम का जिक्र हो जाएगा वो प्रेजेंट परफेक्ट कॉन्टीन्यूस होगा। तो हम सिंस लगाएंगे और फॉर लगाएंगे। इसको लगाने के क्या रूल्स हैं वो मैं नेक्स्ट वीडियो में शेयर करूँगी, लेकिन अभी मैं सिर्फ आपको इसका जनरल कॉन्सेप्ट देना चाह रही हूँ कि जब भी टाइम बता दिया जाए कि इस वक्त से इस वक्त तक काम हो रहा है तो वो प्रेजेंट परफेक्ट कॉन्टीन्यूस होगा, उसमें सिंस मॉर्निंग लगाएंगे। और अगर आप सिर्फ जनरल बात करना चाहें कि दो घंटे से तीन घंटे से दो सालों से तीन सालों से, लेकिन कौन से दो साल कौन से तीन साल ये बात आप नहीं बताना चाह रहे तो आप फॉर लगाते हैं, लेकिन मॉर्निंग कहें तो सिंस लगेगा, इवनिंग कहें तो सिंस लगेगा, चाइल्डहुड कहें तो सिंस लगेगा। ये चीज़ें इंशाल्लाह हम नेक्स्ट डिस्कस करेंगे। तो होपफुली अब आपको ये टेंस का जनरल कॉन्सेप्ट समझ आ गया है। मैं इसको एक दफ़ा सम अप कर देती हूँ। टेंस जो है that is the use of verb to indicate the time of action, to indicate the time of action. Tense जो है वो वर्ब्स का इस्तेमाल है जो कि हमें एक्शन या इवेंट्स के वक्त का बताता है। Actually tense is itself a time. फिर हमने ये कहा कि थ्री टाइप के टाइम है, पास्ट, प्रेजेंट, फ्यूचर, और आज जो हम डिस्कस करेंगे वो है प्रेजेंट टाइम। प्रेजेंट टाइम में हमने ये कहा कि फोर टाइप के एक्शन होते हैं। एक होते हैं कॉन्टीन्यूअस एक्शन, एक होते हैं रेगुलर बेसिस वाले एक्शन, और एक होते हैं जो नियर पास्ट में हुए और कंप्लीट हो गए, और एक वो एक्शन होते हैं जो पास्ट में शुरू हुए और अभी प्रेजेंट में वो हो रहे हैं। फोर टाइप के एक्शन ये पढ़े। हमने ये कहा कि जो कॉन्टीन्यूअस एक्टिविटी, हमने ये कहा जो कॉन्टीन्यूअस एक्टिविटी होती है प्रेजेंट में वो असल में प्रेजेंट कॉन्टीन्यूअस टेंस है। जो हैबिट्स हैं, रिपीटेड एक्शन है, कॉन्टिन्यू डेली बेसिस पे होते हैं या फिर एक जो है वो रूटीन में होते हैं, रूटीन का एलिमेंट जिसमें होगा वो प्रेजेंट इंडेफिनेट है। और जो एक्शन नियर पास्ट में हुए और कंप्लीट भी हो गए, ख़त्म हो गए, अब वो नहीं हो रहे, वो प्रेजेंट परफेक्ट है, वो परफेक्ट का एलिमेंट दे रहा है कि वो काम ख़त्म हो गया। वो काम जो पास्ट में हुए और प्रेजेंट में अभी तक हो रहे हैं, एक स्पेसिफिक वक्त से अभी तक हो रहे हैं, टाइम मेंशन कर दिया, वो प्रेजेंट परफेक्ट कॉन्टीन्यूअस है। फिर इसकी मैंने एक एक एग्जाम्पल के ज़रिए आपको बताया है और साथ में ये बताया है कि प्रेजेंट कॉन्टीन्यूअस टेंस में कौन से एडवर्ब्स होते हैं। प्रेजेंट कॉन्टीन्यूअस टेंस में होता है now, at the moment, still, currently, ये एडवर्ब्स होते हैं जो कि हम कॉन्टीन्यूअस में यूज़ करते हैं और ये काम की कॉन्टीन्यूटी को बता रहे होते हैं और बता रहे होते हैं कि अभी ये काम हो रहा है। Now, at the moment, still, currently. Habit, repeated action और रूटीन जो है वो प्रेजेंट इंडेफिनेट होती है और उसके कौन से एडवर्ब्स होते हैं, often, every day, every, usually, ये सारे मैंने यहाँ पे लिखे हुए हैं, एग्जाम्पल भी दी हुई है। फिर उसके बाद मैंने ये बताया कि जो थर्ड टाइप का एक्शन होता है वो वो होता है जो कि पास्ट में शुरू हुआ और नियर पास्ट में और वो ख़त्म भी हो गया, वो प्रेजेंट परफेक्ट है। और मैंने यहाँ पे उसके भी हेल्पिंग वर्ब बता दिए हैं कि ये हेल्पिंग वर्ब इस टेंस में यूज़ होते हैं।
फिर उसके बाद एक्शन जो कि पास्ट में शुरू हुए और कंटिन्यू हो गए हैं वो प्रेजेंट तक के लिए, एक स्पेसिफिक वक्त उसमें मेंशन कर दिया गया है तो वो प्रेजेंट परफेक्ट टेंस होगा। He has been writing a letter. अगर हम सिंपल कहें कि शी वो ख़त लिख रही है तो हम कहेंगे she is writing a letter, he is writing a letter. अगर हम कहें वो सुबह से ख़त लिख रही है तो फिर हम उसको कहेंगे he has been writing a letter since morning. Hope you like the video. Please इसको शेयर करें, कमेंट करें, लाइक करें अगर वीडियो आपको पसंद आती है, और मेरे चैनल को अगर अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो इसको सब्सक्राइब कीजिएगा। Take care.